नमस्कार, आज की इस वीडियो में आपका स्वागत है। और जैसा कि पिछली वीडियो में मैंने आपको बहुत से हाथ में राजयोगों के बारे में बताया था, उसी श्रृंखला में आज हम कुछ और राजयोगों के बारे में अध्ययन करेंगे और ये जानने की कोशिश करेंगे कि कौन से राजयोग हाथ में विशेष प्रकार से पाए जा सकते हैं और उनके क्या-क्या प्रभाव होते हैं। तो आज हम जिन विषयों के बारे में, जिन राजयोगों के बारे में बात करेंगे, उनमें है राज राजेश्वर योग, सरस्वती योग, महाराजाधिराज योग, अष्टलक्ष्मी योग और अकस्मात धन प्राप्ति योग। इनमें से अधिकतर योगों में हाथ में होने पर धन प्राप्ति की संभावना बहुत होती है, लेकिन कुछ अन्य परिणाम भी इनके देखे जाते हैं। तो आइए जरा इनको समझते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं राजराजेश्वर योग की। ये रोग, ये योग हाथ में कब बनेगा? जब हाथ में सूर्य पर्वत, ये सूर्य पर्वत है, हाथ में सूर्य पर्वत और शुक्र, ये दोनों बहुत अच्छी स्थिति में हो और सूर्य रेखा जो है वो शुक्र पर्वत से आती हो। अब ऐसी स्थिति में जहाँ रेखा शुक्र पर्वत से आ रही है, इसे हम कहते हैं राज राजेश्वर योग। इस विशेषता क्या है इस योग में? इसमें एक तो ऐसे व्यक्ति के पास धन बहुत अधिक मात्रा में होता है, ऐसे व्यक्ति का मान सम्मान बहुत होता है, लेकिन सबसे विशेष बात, सुख साधन बहुत अच्छी स्थिति में ऐसे व्यक्ति को प्राप्त होते हैं। ऐसे व्यक्ति के भाग्योदय का मुख्य कारण स्त्रियाँ भी हो सकती हैं, लेकिन इसमें विशेष बात यह है कि ऐसे व्यक्ति के बाद पास लग्जरियस आइटम जो होती हैं, खासतौर पर गाड़ी, मकान, वाहन, ये सब चीजें बहुत अच्छी स्थिति में होती हैं और साथ ही साथ मान सम्मान भी बहुत होता है। इसीलिए इसको एक अच्छा नाम दिया गया है राजराजेश्वर, यानी कि ऐसा व्यक्ति जिसको सुख जो है वो राजा के समान मिले। अब हम बात करते हैं दूसरे योग की। दूसरा योग जो हमारे हाथ में होता है, बहुत हाथों में पाया जाता है, ये है सरस्वती योग। सरस्वती योग ऐसा योग है जो आमतौर पर हाथों में कम पाया जाता है, लेकिन अगर आपको किसी हाथ में दिखाई दे तो ये बहुत ही बड़ा शुभ संकेत माना जाएगा। इसमें होता क्या है, एक रेखा तो बृहस्पति से चंद्र की ओर आती है, जबकि दूसरी रेखा चंद्र से बृहस्पति की ओर जाती है। अब यदि किसी हाथ में इस तरह की दो रेखाएँ दिखाई दें स्पष्ट, तो इस व्यक्ति के हाथ में ऐसी रेखाएँ जिसके हाथ में हो, इस योग को हम कहते हैं सरस्वती योग। अब यूँ समझिए कि ऐसे व्यक्ति पर सरस्वती की विशेष कृपा मानी जाती है। इनमें बुद्धि और किसी कला विशेष की कमाल की योग्यता पाई जाती है।
ये योग, ये जिस भी कला में प्रवीण होते हैं उस कला में बहुत अद्भुत प्रसिद्धि पाते हैं। ये व्यक्ति जहां कमाल के व्यक्ति होते हैं वहीं एक तरह से दिव्य आत्मा के रूप में हमें देख सकते हैं। लेकिन अगर ये संगीतज्ञ हैं, अगर ये लेखक हैं, या अगर ये धर्मज्ञ हैं, या किसी भी ऐसे क्षेत्र में हैं जो चंद्र या बृहस्पति से जुड़ा हुआ है, चंद्र और गुरु से जुड़ा हुआ क्षेत्र है, तो निश्चित रूप से ये कमाल की उन्नति पाते हैं। और इनकी जो एक तरह से ये समझिए कि कीर्ति के साथ साथ, नाम के साथ साथ आध्यात्मिक उपलब्धि भी इनमें कमाल की होती है। और समझिए कि सरस्वती ने सिद्ध रहती है, ये बोलने के मामले में हो, ये किसी विशेष प्रकार के एक अद्भुत ज्ञान के मामले में हो, इसीलिए इस योग को सरस्वती योग कहा जाता है। अब दूसरे जिस योग की हम बात कर रहे हैं वो है महाराजाधिराज योग, यानी कि एक ऐसा योग जिसमें व्यक्ति निश्चित रूप से राजतुल्य सुख का अनुभव करेगा, ऐसा व्यक्ति बहुत ऊंचे पद तक पहुंचेगा। इस पर्वत में, इस योग में होता क्या है? इस योग में क्या है, आपको ऊपर के चारों पर्वत देखने हैं। यहां एक पर्वत गुरु, ये शनि, यहां सूर्य और ये बुध। गुरु, शनि, सूर्य, बुध, चारों पर्वत ये अच्छी स्थिति में होने चाहिए। साथ ही साथ यहां चंद्रमा, ये चंद्रमा और ये शुक्र, ये भी अच्छी स्थिति में होने चाहिए। जब ये सभी अच्छी स्थिति में हो और इन सब पर फिर आपको साथ ही साथ ऊर्ध्व रेखाएं बिल्कुल स्पष्ट, साफ सुथरी, बिना कटी फटी ऊर्ध्व रेखाएं इन पर दिखाई दें सभी पर्वतों पर, तो ऐसी स्थिति हालांकि बहुत रेयर होती है, लेकिन जब भी आपको यह स्थिति दिखाई दे कि इस व्यक्ति के छह पर्वत हाथ के नौ में से अच्छी स्थिति में हैं और साथ साथ इन सभी पर ऊर्ध्व रेखाएं हैं, तो इस योग को कहा जाता है महाराजाधिराज योग। ऐसे योग में जन्म लेने वाला व्यक्ति निश्चित रूप से राजा के तुल्य सुख पाता है। ऐसा व्यक्ति राष्ट्राध्यक्ष हो सकता है, ऐसा व्यक्ति देश का प्रधानमंत्री हो सकता है, ऐसा व्यक्ति ये समझिए कि किसी भी स्थिति में यदि पैदा हो तो भी वो व्यक्ति उन्नति कर शिखर तक पहुंचता है और उस पर किसी भी प्रकार की कोई कमी उसके जीवन में नहीं होती है। तो यह निश्चित रूप से बहुत अच्छा और बहुत ही विशेष प्रकार का राजयोग माना जाता है। इसके बाद हम बात करते हैं अगली एक योग की। इस योग को हम कहते हैं अष्टलक्ष्मी योग। अष्टलक्ष्मी योग क्या है? यह आमतौर पर आपको हाथों में मिल सकता है। अष्टलक्ष्मी यानी कि विशेष प्रकार के धन वाला योग। ऐसा व्यक्ति जो सुखी रहेगा, जिसको पर्याप्त धन जीवन में मिलता रहेगा, वो कब होगा? यदि आपको किसी व्यक्ति के हाथ में जीवन रेखा, साथ में भाग्य रेखा, बहुत स्पष्ट भाग्य रेखा है, बहुत स्पष्ट जीवन रेखा है, बहुत स्पष्ट स्वास्थ्य रेखा है जिसे बुद्ध रेखा कहते हैं, और बहुत ही स्पष्ट सूर्य रेखा भी है। यदि ये तीनों रेखाएं एकदम साफ सुथरी स्पष्ट हैं, कटी फटी नहीं हैं, दोष रहित हैं और जीवन रेखा भी एकदम साफ सुथरी है, तो ऐसे व्यक्ति बहुत अच्छी तरक्की जीवन में प्राप्त करते हैं। धन की इन्हें कोई कमी विशेष नहीं रहती है, इसलिए इस योग को हम कहते हैं अष्टलक्ष्मी योग। अब इसके अलावा एक और योग की बात करता हूं कि हाथ में कब बहुत अचानक धन प्राप्ति की संभावनाएं होती हैं। कोई ऐसे लक्षण भी कुछ रहते हैं जो यदि हाथ में हो तो बहुत अचानक धन मिलने की संभावनाएं बनी रहती हैं। आकस्मिक धन, अचानक धन मिल जाना, एकदम से कहीं से आपको पैसा मिल जाना, कोई आपका एकदम से प्लॉट निकल गया, कोई आपको छिपा हुआ धन मिल गया, कोई गड़ा हुआ धन मिल गया, ये सब कब मिलता है? ये सब तब होता है जब आपके हाथ में कुछ खास निशान हो। इनमें से एक दो निशान मैं आपको बताता हूं। जैसे कि आपको हाथ में दिखाई दे, किसी व्यक्ति के हाथ में आपको शंख का निशान दिखाई दे। जब भी आपको किसी व्यक्ति के हाथ में एक शंख का निशान दिखाई दे तो उसे अचानक धन प्राप्ति की संभावना बहुत अधिक होती है। यह शंख का निशान कई प्रकार से हो सकता है, हम इसे एकाध प्रकार को ही हम जान रहे हैं अभी, लेकिन ऐसा बहुत प्रकार से मिल सकता है आपको शंख का निशान। तो एक तो ये शंख का निशान यदि आपको किसी व्यक्ति के हाथ में दिखाई दे तो उसे अचानक धन प्राप्ति की संभावना बहुत होती है। यदि किसी व्यक्ति के हाथ में आपको स्वतंत्र मछली का चिन्ह दिखाई दे तो उसे भी अचानक धन प्राप्ति की संभावना बहुत अधिक होती है। ध्यान दीजिएगा, स्वतंत्र मछली का चिन्ह रेखाओं पर तो आपको दिखाई दे जाएगा, यदि स्वतंत्र मछली का चिन्ह है तो धन प्राप्ति की संभावना बहुत अधिक होती है। यदि किसी भी व्यक्ति के हाथ में आपको घड़े का निशान दिखाई दे, घड़े का निशान निश्चित रूप से धन प्राप्ति का स्पष्ट संकेत होता है और कभी-कभी ऐसे व्यक्ति को छिपा हुआ धन या अचानक बहुत सारा पैसा मिलने की संभावना रहती है। यदि किसी व्यक्ति के हाथ में आपको कछुए का निशान दिखाई दे, ये कुछ इस तरह का पाया जाएगा। यदि आपको किसी व्यक्ति के हाथ में कछुए का निशान दिखाई दे तो उसे भी अचानक धन मिलने की संभावना बहुत ज्यादा होती है। कछुए के लिए विशेष रूप से अक्षमात धन प्राप्ति योग इसे कहा जाता है कि जब भी कछुआ किसी व्यक्ति के हाथ में दिखाई दे तो समझिए उसे अचानक धन मिलेगा ही मिलेगा। हालाँकि ये बहुत दुर्लभ सा चिन्ह है, बहुत कम हाथों में पाया जाता है।
तो ये सब वो चिन्ह है जो यदि आपके हाथ में हो तो अचानक धन प्राप्ति की संभावना होती ही है। इसी प्रकार से यदि आपको किसी व्यक्ति के हाथ में कमल का निशान दिखाई दे, तो जब भी किसी व्यक्ति के हाथ में आपको कमल का निशान दिखाई दे तो उसके व्यक्ति को धन संभावनाएं, अचानक धन मिलने की संभावना बहुत अधिक होती है। यदि इसके पल्व यानी कि इसकी पंखुड़ियां यदि तीन, पांच या सात हों, विषम संख्याओं में हो, तो धन मिलने की संभावना और भी अधिक होती है, यानी कि अधिक मात्रा में धन मिलने की संभावना रहती है। तो पद्म जो है, यानी कि कमल का निशान, शंख, घड़ा, मछली और यहां पर कछुए का निशान, ये सभी अचानक धन प्राप्ति के बहुत सारे संकेत हैं जिनसे धन अचानक मिल जाता है। तो ये हमने बात की कि धन प्राप्ति कैसे हो सकती है या कैसे आपको हाथ में संकेत दिखाई देंगे जिनसे आपको बहुत सारा धन मिल सकता है। भविष्य में हम इसी विषय पर और कुछ राजयोगों पर बात करेंगे। अगली वीडियो में आपको बताऊंगा कुछ ऐसे विशेष योग जिनमें ऐसे ही कुछ और संकेत आपके हाथ में छिपे हुए हो सकते हैं। तब तक के लिए आपका दिन शुभ हो। धन्यवाद।